को भी बूस्टर शॉट देने को मिली हरी झंडी। और भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच जोहानिसबर्ग के वॉन्डरर्स में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट के दूसरे दिन दक्षिण अफ्रीका आज अपने कल के स्कोर एक विकेट के नुकसान पर 35 रन से आगे खेलना करेगी शुरू। पहले दिन खेल में भारत की पारी 202 रन पर सिमटी। तीन मैचों की श्रृंखला में इंडिया पहला टेस्ट जीतकर है एक शून्य से आगे। और अब सभी खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मणिपुर की यात्रा पर हैं। पारंपरिक रूप से प्रधानमंत्री का वहाँ अभिनंदन किया गया। मणिपुर में कुल 4800 करोड़ रुपए की लागत वाली परियोजनाओं की आधारशिला और उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। ये परियोजनाएँ सड़क निर्माण, पेयजल आपूर्ति, स्वास्थ्य, शहरी विकास, आवास, सूचना प्रौद्योगिकी, कौशल विकास, कला और संस्कृति के क्षेत्र में हैं। उन्होंने 1850 करोड़ रुपए की लागत वाली 13 परियोजनाओं का उद्घाटन किया और लगभग उनतीस करोड़ रुपए की नौ परियोजनाओं की आधारशिला रखी, जिसमें 1700 करोड़ रुपए की परियोजनाएँ कनेक्टिविटी को मजबूती देने वाली हैं। पाँच राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं के तहत कुल 110 किलोमीटर से ज्यादा राजमार्ग का निर्माण है।
आज हमारी सरकार की सात वर्षों की मेहनत पूरे नॉर्थ ईस्ट में दिख रही है, मणिपुर में दिख रही है। आज मणिपुर बदलाव का एक नई कार्य संस्कृति का प्रतीक बन रहा है। ये बदलाव है मणिपुर के कल्चर के लिए, केयर के लिए, इसमें कनेक्टिविटी को भी प्राथमिकता है और क्रिएटिविटी का भी उतना ही महत्व है। रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े प्रोजेक्ट, बेहतर मोबाइल नेटवर्क मणिपुर की कनेक्टिविटी को बेहतर करेंगे।
और प्रधानमंत्री 160 करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाले अत्याधुनिक कैंसर अस्पताल, 200 करोड़ रुपए की लागत से राज्य में बनने वाले centre for invention, innovation, incubation and training और न्यू चेकॉन में लगभग 390 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले सरकारी आवासीय क्वार्टरों के निर्माण की आधारशिला भी रखी। वहीं राज्य में हथकरघा उद्योग को मजबूत करने के लिए प्रधानमंत्री 36 करोड़ रुपए की लागत वाली दो परियोजनाओं की आधारशिला रखी। प्रधानमंत्री ने 240 करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाले Manipur institute of performing arts का शिलान्यास किया। साल 1990 में इसे बनाने का पहली बार विचार किया गया था, लेकिन कई सालों तक ये अमल में नहीं आ सका। ये इंस्टीट्यूट हरियाणा के गुरुग्राम में बनेगा। साथ ही प्रधानमंत्री के मंत्र सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के तहत अल्पसंख्यक समुदायों को लाभ पहुँचाने के लिए प्रधानमंत्री ने 130 करोड़ रुपए की लागत वाली जन विकास कार्यक्रम परियोजनाओं का शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि मौजूदा केंद्र सरकार ने राज्य के विकास में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। अब रेल नेटवर्क से भी ये इलाके जुड़ रहे हैं। उन्होंने विपक्ष की पूर्ववर्ती सरकारों पर हमला बोला और कहा कि पहले इस इलाके की पहचान ब्लॉकेड क्षेत्र के रूप में होती थी।
हमें याद रखना है कि कैसे हमारे मणिपुर को पिछली सरकारों ने ब्लॉकेड स्टेट बनाकर रख दिया था। पहले की सरकारों द्वारा हिल और वैली के बीच राजनीतिक फायदे के लिए खाई खोदने का काम किया गया। हमें याद रखना है कि लोगों के बीच दूरियाँ बढ़ाने कैसे कैसे षड्यंत्र किए जाते थे। साथियों, आज डबल इंजन की सरकार के निरंतर प्रयास की वजह से इस क्षेत्र में उग्रवाद और असुरक्षा की आग नहीं है, बल्कि शांति और विकास की रोशनी है।
इसके अलावा प्रधानमंत्री जिन परियोजनाओं का उद्घाटन लोकार्पण किया, उसमें इम्फाल से सिलचर के लिए बराक नदी पर एन एच पर 75 करोड़ रुपए से अधिक लागत से एक स्टील ब्रिज 1100 करोड़ रुपए की लागत से बने दो मोबाइल टावर्स और दो सौ सत्तासी करोड़ की लागत से बनी थौबल बहुउद्देशीय जल संचरण प्रणाली परियोजना, जो कि इम्फाल की जलापूर्ति को सुनिश्चित करेगी, उसका भी लोकार्पण किया गया। इम्फाल स्मार्ट सिटी मिशन के तहत 170 करोड़ रुपए से की अधिक की लागत से तैयार मिशन की तीन परियोजनाओं का उद्घाटन किया, जिनमें एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र, इम्फाल नदी पर पश्चिमी नदी के किनारे का विकास फ़ेज़ वन और थंगल बाज़ार में माल रोड फ़ेज़ वन का विकास शामिल है। साथ ही नवनिर्मित 200 बिस्तरों वाले कोविड अस्पताल का उद्घाटन किया, जिसे डीआरडीओ के सहयोग से लगभग सैंतीस करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किया गया है। राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को और मज़बूत करते हुए प्रधानमंत्री इम्फाल में नवीनीकृत और पुनर्निर्मित गोविंद जी मंदिर का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने मोइरंग में आईएनए परिसर का भी उद्घाटन किया, जिसमें भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में इंडियन नेशनल आर्मी द्वारा निभाई गई अहम भूमिकाओं को प्रदर्शित किया गया है।
इम्फाल के integrated command and control centre से शहर की सुरक्षा भी बढ़ेगी और सुविधाओं का भी विस्तार होगा। बराक रिवर ब्रिज के जरिए मणिपुर की लाइफलाइन उसको एक नई ऑल वेदर कनेक्टिविटी मिल रही है। थौबाल मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट के साथ साथ तामेंगलोंग में वाटर सप्लाई स्कीम से इस दूरस्थ जिले के सभी लोगों के लिए साफ और शुद्ध पानी का इंतजाम हो रहा है।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही देर के बाद त्रिपुरा में महाराजा बीर विक्रम हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन करेंगे और मुख्यमंत्री त्रिपुरा ग्राम समृद्धि योजना और विद्या ज्योति स्कूल परियोजना मिशन हंड्रेड प्रमुख पहलों का शुभारंभ करेंगे। लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से निर्मित महाराजा बीर विक्रम हवाई अड्डे का नया एकीकृत टर्मिनल भवन आधुनिक सुविधाओं से युक्त और नवीनतम आईटी नेटवर्क एकीकृत प्रणाली द्वारा समर्थित तीस हजार वर्ग मीटर में फैला एक अत्याधुनिक भवन है। नए टर्मिनल भवन का विकास देश भर के सभी हवाई अड्डों में आधुनिक सुविधाएँ प्रदान करने के पीएम की पहल के अनुरूप है। विद्या ज्योति स्कूल परियोजना मिशन हंड्रेड की बात की जाए तो इसका मकसद राज्य में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना है और 100 मौजूदा उच्च और उच्च माध्यमिक विद्यालयों को अत्याधुनिक सुविधाओं और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ विद्या ज्योति विद्यालयों में परिवर्तित करना है। ये परियोजना नर्सरी से बारहवीं कक्षा तक के लगभग एक लाख से अधिक छात्रों को कवर करेगी और इस पर अगले तीन वर्षों में लगभग 500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। मुख्यमंत्री त्रिपुरा ग्राम समृद्धि योजना का मकसद ग्रामीण स्तर पर मुख्य विकास क्षेत्रों में सेवा वितरण के लिए बेंचमार्क मानकों तक पहुंचना है। इस योजना के लिए चुने गए प्रमुख क्षेत्रों में घरेलू नल कनेक्शन, घरेलू बिजली कनेक्शन, सभी मौसम के अनुकूल सड़कें, हर घर के लिए शौचालय, प्रत्येक बच्चे के लिए अनुशंसित टीकाकरण, स्वयं सहायता समूहों में महिलाओं की भागीदारी शामिल हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 5 जनवरी को पंजाब के दौरे पर फिरोजपुर जाएँगे और बयालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए से अधिक की लागत की कई विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। कुछ ग्राफिक्स जरा आपको बता रहे हैं कि ये दौरा जो है प्रधानमंत्री का वो कितना महत्वपूर्ण है। पीएम बयालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न विकास परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। साथ ही साथ परियोजनाओं में दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे, अमृतसर ऊना खंड को चार लेन में बदलना शामिल है। साथ ही साथ मुकेरिया तलवाड़ा नई बड़ी रेलवे लाइन, फिरोजपुर में पीजीआई सैटेलाइट सेंटर भी शामिल है। इसके अलावा पीएम कपूरथला और होशियारपुर में दो नए मेडिकल कॉलेज की आधारशिला भी रखेंगे। पंजाब में दो प्रमुख सड़क गलियारों की भी आधारशिला प्रधानमंत्री के द्वारा रखी जाएगी। साथ ही प्रमुख धार्मिक केंद्रों तक पहुँच बढ़ाने के पीएम का जो विजन है उसको पूरा करने की दिशा में ये बहुत ही अहम कदम साबित होगा। लगभग उनतालीस, साढ़े उनतालीस हजार करोड़ रुपए की कुल लागत से छह सौ उनहत्तर किलोमीटर लंबे दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे को विकसित किया जाएगा। ये दिल्ली से अमृतसर और दिल्ली से कटरा की यात्रा में लगने वाले समय को आधा कर देगा।
वहीं ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे प्रमुख सिख धार्मिक स्थलों को आपस में जोड़ने का काम करेगा। एक्सप्रेसवे हरियाणा, चंडीगढ़, पंजाब और जम्मू और कश्मीर के प्रमुख जो आर्थिक केंद्र हैं, उनको भी जोड़ने का काम करेगा। 27 किलोमीटर लंबी एक नई ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की भी आधारशिला प्रधानमंत्री अपनी यात्रा के दौरान रखेंगे। पंजाब के तीन शहरों में नई चिकित्सा अवसंरचना का भी शिलान्यास प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाएगा। और दिल्ली में तेज़ी के साथ बढ़ रहे कोरोना मामलों के बीच आज दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक में वीकेंड कर्फ्यू लगाने का फैसला किया गया। दिल्ली में इस दौरान गैर ज़रूरी गतिविधियों पर प्रतिबंध होगा। ज़रूरी सेवाओं को छोड़कर सरकारी कार्यालयों के लिए 100 फ़ीसद वर्क फ्रॉम होम का फैसला लिया गया है। वहीं निजी कार्यालयों को आधी क्षमता के साथ काम करने की इजाज़त होगी। हालाँकि बसों और मेट्रो सेवा को पूरी क्षमता के साथ चलाने का फैसला किया गया है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। ट्वीट कर अरविंद केजरीवाल ने जानकारी देते हुए कहा है कि उन्हें कोरोना के हल्के लक्षण हैं और उन्होंने अपने को घर पर आइसोलेट कर लिया है। साथ ही दिल्ली के सीएम ने उन लोगों से कोरोना जाँच करवाने का आग्रह किया है जो हाल ही में उनके संपर्क में आए थे। वहीं दिल्ली से सांसद मनोज तिवारी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। मनोज तिवारी ने ट्वीट कर जानकारी दी कि वे 2 जनवरी की रात से ही बीमार महसूस कर रहे थे। हल्के बुखार और जुकाम होने के बाद उन्होंने टेस्ट कराया, जिसमें वो कोरोना पॉजिटिव मिले। मनोज तिवारी ने खुद को आइसोलेट कर लिया है। एक बार फिर से बरेली की घटना पर नजर डालें तो कांग्रेस के मैराथन में फैली अव्यवस्था पर कार्यक्रम के प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि भगदड़ में कई छात्राएँ दब गईं, कई छात्राओं को चोटें भी आईं। वहीं कार्यक्रम में कोविड गाइडलाइंस की धज्जियाँ उड़ गईं, जबकि आज दुनिया भर में लोग ओमिक्रॉन के कहर से जूझ रहे हैं। इतना ही नहीं, ऐसे दर्दनाक हादसे पर भी कांग्रेस नेताओं की गलत बयानबाजी जारी है। और यार एक छोटे से ब्रेक के लिए आप देखते रहिए DD News.
होंगे बच्चे स्वस्थ फले फूलेगा बचपन। इन्हें पिलाओ मुगली घुट्टी पाँच सौ पचपन।
My journey of insurance and investments began at the same time when I invested in LIC SEEP. In this fast moving world, SEEP can balance your funds with security and growth. SEEP will take care of the ups and downs of the market and will give you fruitful results so that you enjoy the ride. And when SEEP is with you, you can soar high.
LIC's unit linked insurance plan SEEP offers savings and protection so that you can soar high in your life. LIC हर पल आपके साथ।
और ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। 15 से 18 वर्ष के किशोरों के लिए जारी राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान का आज दूसरा दिन है। कल 40 लाख से अधिक किशोरों को कोविड वैक्सीन की डोज दी गई। टीका लगवाने के लिए बुकिंग ऑनलाइन या फिर कोविड टीका केंद्रों पर कराई जा सकती है। इस बीच अन्य आयु वर्ग के लिए जारी कोविड टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक 146 करोड़ इकसठ लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। कल शाम सात बजे तक नब्बे लाख सैंतालीस हजार वैक्सीन की डोज दी गई। सभी आयु वर्ग के नागरिक सरकारी टीकाकरण केंद्रों पर निःशुल्क टीके लगवा सकते हैं। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत केंद्र सरकार सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निःशुल्क टीका उपलब्ध करा रही है। इस बीच सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी की आज बैठक होगी, जिसमें भारत बायोटेक के नेजल वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल फ़ेज़ थ्री की मंजूरी पर विचार किया जाएगा। दरअसल भारत बायोटेक ने फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू के ट्रायल पूरे कर लिए हैं। और देश भर में ओमिक्रॉन वेरिएंट के अब तक कुल एक हज़ार आठ सौ बानवे मामले सामने आ चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक इनमें से सात सौ छियासठ लोग उपचार करवाकर स्वस्थ हो चुके हैं। ओमिक्रॉन के सबसे ज्यादा पाँच सौ अड़सठ मामले महाराष्ट्र में सामने आए हैं, जबकि दिल्ली में अब तक तीन सौ बयासी मामले सामने आ चुके हैं। केरल में ओमिक्रॉन से एक सौ पचासी लोग संक्रमित हुए हैं, वहीं गुजरात में एक सौ बावन, तमिलनाडु में एक सौ इक्कीस मामले सामने आए हैं। और ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच देश में कोरोना के दैनिक मामलों ने भी रफ्तार पकड़ ली है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के सैंतीस हजार तीन सौ उनासी नए मामले सामने आए। वहीं पिछले 24 घंटों में कोरोना को मात देकर ग्यारह हजार सात लोग स्वस्थ हुए हैं, जिसके बाद देश में रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव एक तीन फीसद हो गया है। और कोरोना के खिलाफ जंग में कारगर टीकाकरण अभियान के तहत देश में बीते दिनों करीब एक करोड़ टीके लगाए गए। इसी के तहत देश में अब तक एक सौ छियालीस दशमलव सात शून्य करोड़ टीके लगाए जा चुके हैं। टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक एक सौ छियालीस दशमलव सात शून्य करोड़ से अधिक टीकों की खुराक दी जा चुकी है। वहीं टीकाकरण अभियान के तीन सौ बावनवें दिन कल निन्यानवे लाख सत्ताईस हजार सात सौ संतानवे कोविड टीके लगाए गए। टीकाकरण अभियान देश में लोगों की कोविड से सुरक्षा का एक अहम माध्यम है और इसके उच्च स्तर पर लगातार समीक्षा और निगरानी की जा रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक मंगलवार सुबह तक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक सौ बावन दशमलव नौ छह करोड़ टीके की खुराक फ्री में उपलब्ध कराई जा चुकी है। राज्यों के पास अभी भी 19 करोड़ से अधिक टीकों की खुराक मौजूद है।
वहीं पंजाब में कोरोना संक्रमण के मामलों की बढ़ोतरी की वजह से राज्य सरकार ने नाइट कर्फ्यू का ऐलान कर दिया है। कर्फ्यू रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रहेगा। इसके अलावा धारा 144 भी लगा दी गई है। आवश्यक गतिविधियों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं। इसके तहत पूरी तरह से वैक्सीनेटेड लोगों को ही दफ्तर जाने की अनुमति होगी। इसमें सरकारी और प्राइवेट दोनों दफ्तर शामिल हैं। पंजाब के cinema halls, malls, bar, restaurant और स्पा को आधी क्षमता के साथ चलाने का आदेश दिया गया है। इसके लिए कर्मचारियों को भी वैक्सीन की दोनों डोजेस लगी होनी जरूरी है। और वहीं मुंबई में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। मुंबई में कोरोना संक्रमण और उसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के तेजी से बढ़ रहे मामलों को देखते हुए बीएमसी ने पहली कक्षा से नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के सभी माध्यमों के स्कूलों को 31 जनवरी तक बंद करने का फैसला लिया है। हालाँकि ऑनलाइन माध्यम से स्कूलों में पढ़ाई जारी रहेगी, लेकिन स्कूलों को बंद किए जाने को लेकर अभिभावकों में मिलीजुली प्रतिक्रिया है। कई लोग प्रशासन के इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं, जबकि कई का कहना है कि सरकार का, सरकार को थोड़ा और समय और देना चाहिए था। महानगर में 15 से 18 आयु वर्ग के टीकाकरण के पहले दिन 6000 से अधिक बच्चों का टीकाकरण किया गया। बीएमसी ने कहा है कि कक्षा 10 और 12 के छात्रों पर यह फैसला लागू नहीं है, वो व्यक्तिगत रूप से स्कूल जा सकते हैं। कक्षा 1 से 9 और 11 के छात्रों के लिए कक्षाएँ पहले के दिशा निर्देशों के मुताबिक ही ऑनलाइन मोड में जारी रहेगी। और मुंबई में कोरोना और उसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के मद्देनजर बीएमसी ने इसकी रोकथाम के लिए बिल्डिंग सीलिंग के लिए नए नियम आज से लागू हो गए हैं। इन नियमों के तहत किसी भी इमारत या उसके किसी हिस्से में 20 फीसद से अधिक लोग कोरोना संक्रमित पाए जाते हैं तो उस इमारत को पूरी तरह से सील कर दिया जाएगा। सोमवार को बीएमसी आयुक्त ने ये नए दिशा निर्देश जारी किए थे। इससे पहले मुंबई में किसी इमारत को सील करने के लिए कम से कम पाँच लोगों के कोरोना संक्रमित होने की शर्त थी और पाँच से कम मामले आने पर केवल उस फ्लोर को ही सील किए जाने का प्रावधान था। मुंबई की मेयर किशोरी पेडनेकर ने कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते मामलों पर कहा है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के नियमानुसार अगर मुंबई में कोविड के मामले बीस हजार का आंकड़ा पार करते हैं तो लॉकडाउन लगाना जरूरी होगा।
बीस हजार के ऊपर क्रॉस करते हैं। डेली हाँ एक्टिव। तो आयुक्त आयुक्त राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जो नियमावली है वो कह रहे हैं। तो मुझे लगता है ये नौबत हम सब नागरिक मिलके आने ही नहीं देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा मास्क पहनेंगे, जो नहीं पहनता है उसको प्यार से समझाएंगे। और मुझे लगता है यही करते तो भी वैक्सीन लेके ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन देने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं।
कार्डेलिया क्रूज जहाज पर छियासठ यात्रियों के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद ऑनबोर्ड शिप को वापस गोवा से मुंबई भेज दिया गया है। कुछ संक्रमित यात्रियों के गोवा में भर्ती होने से इनकार करने के बाद पूरे जहाज को वापस भेजना पड़ा। कुल छियासठ में से केवल छह चालक दल के सदस्यों को गोवा में जहाज से उतारा गया था। जहाज को सोमवार रात साढ़े ग्यारह बजे वापस भेजा गया, जब पॉजिटिव पाए गए 27 यात्रियों ने जहाज से उतरने से इनकार कर दिया था। जहाज के दोपहर तक मुंबई पहुँचने की उम्मीद है। जहाज के मैनेजर गोविंद प्रेनुलकर ने इस मामले पर कहा है कि मामले की गंभीरता को ध्यान में रखकर सभी सावधानियाँ बरती जा रही हैं।
और government ordered us that thing कि आप सब 2016-17 जो पैसेंजर थे, पैसेंजर और क्रू, उनका सबका फिर से आरटीपीसीआर टेस्ट करने का। तो हमने वो अरेंजमेंट किया। सुबह पाँच तक जहाज को बर्थ को लाए और जो पाँच तक उनका सबका टेस्ट हो गया और हम रिपोर्ट आने लगे। तो एट the end हमको इवनिंग तक मालूम हुआ कि about 66 were the positive.
और कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच दिल्ली में एम्स प्रशासन ने 5 से 10 जनवरी तक के विंटर वैकेशन को रद्द कर दिया है। एम्स प्रशासन ने सभी फैकल्टी मेंबर्स को तत्काल प्रभाव से ड्यूटी ज्वाइन करने को कहा है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के स्कूलों को 15 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को दो दिन की छुट्टी देने का निर्देश दिया है, जिन्हें कोविड टीका लगाया जा रहा है। टीकाकरण के दिन और अगले दिन अवकाश मिलेगा। बच्चों के टीकाकरण अभियान के पहले दिन राज्य में कल लगभग डेढ़ लाख बच्चों का टीकाकरण किया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल लखनऊ के सिविल अस्पताल से 15 से 18 वर्ष के बच्चों के टीकाकरण अभियान की शुरुआत की थी। मुख्यमंत्री ने बच्चों के लिए निःशुल्क टीके उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को धन्यवाद दिया। जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक कुलगाम जिले के ओके इलाके में चल रही आतंकवादियों के साथ सुरक्षा बलों की मुठभेड़ में दो आतंकवादी मारे गए हैं। मौके पर ऑपरेशन जारी है। हालाँकि अभी कितने आतंकवादी और छिपे हुए हैं इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन पुलिस और सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ वाली जगह को चारों तरफ से घेर लिया है। आयकर विभाग आज नोएडा के एक बिल्डर के ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। एस रियल एस्टेट ग्रुप के मालिक अजय चौधरी के ठिकानों पर बड़े पैमाने पर छापेमारी की जा रही है। एस ग्रुप के और आपको सीधे लिए चलते हैं त्रिपुरा की राजधानी अगरतला एयरपोर्ट पर, जहाँ प्रधानमंत्री इस वक्त पहुँच चुके हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण ये कार्यक्रम, चूँकि हमने देखा आपसे कुछ देर पहले वो मणिपुर में थे और वहाँ पे विकास से संबंधित बहुत सारी परियोजनाओं का उन्होंने उद्घाटन किया था, शिलान्यास किया। और अब आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में कि प्रधानमंत्री अगरतला एयरपोर्ट अगरतला एयरपोर्ट प्रधानमंत्री पहुँच चुके हैं। यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम और जैसा कि हम आपको बता रहे हैं, लगातार सुबह से ही आज आपको बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री अगरतला में त्रिपुरा में जो महाराजा बीर विक्रम हवाई अड्डे है, जहाँ पर ये पहुँच चुके हैं प्रधानमंत्री, उसके एक नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री अब से कुछ ही लम्हों के बाद करेंगे। आप देख सकते हैं सिविल एविएशन मिनिस्टर भी वहाँ पे उनके साथ मौजूद, साथ ही साथ त्रिपुरा के जो चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री, वो भी उनके साथ मौजूद। और आप ये तस्वीरें देख रहे हैं अगरतला एयरपोर्ट से, जहाँ के प्रधानमंत्री पहुँच चुके हैं। और अब से कुछ ही क्षणों के बाद आप देख पाएँगे कि ये महाराजा बीर विक्रम जो हवाई अड्डे है, उसके एक नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री अब से कुछ ही क्षणों में करने वाले हैं। और हमें जानकारी ये मिली है कि ये जो नए एकीकृत टर्मिनल इमारत है, उसका निर्माण 450 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है। प्रधानमंत्री इस टर्मिनल भवन का जायजा लेते हुए उनको अधिकारियों की तरफ से ये बताया जा रहा है कि किस तरह से ये टर्मिनल भवन है, उसका निर्माण कैसे किया गया है। हम आपको अभी बताएँ, ये देखिए, ये वो मास्टर प्लान जिसके तहत इस पूरे टर्मिनल भवन का निर्माण किया गया है और इसमें सारी चीज़ें अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस ये टर्मिनल भवन। कहा जा रहा है कि इस पूरे एकीकृत यूनिफाइड टर्मिनल जो भवन है, इमारत है, उसका निर्माण 450 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है और ये आधुनिक सुविधाओं से युक्त है। और अगर इसके एरिया की बात की जाए तो तीस हज़ार वर्ग मीटर में ये अत्याधुनिक भवन फैला हुआ है और जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, IT technology, IT network, उसके द्वारा ये सपोर्टेड ये टर्मिनल है। और जैसा कि हमने आपको बताया है कि ये जो नई इंटीग्रेटेड टर्मिनल बिल्डिंग है, उसके उद्घाटन के साथ ही महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट की गिनती, ये जो एयरपोर्ट टर्मिनल है उसकी गिनती देश के इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में होने लगेगी, क्योंकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में जो सुविधाएँ मौजूद होती हैं यात्रियों के लिए, IT enabled जो सिस्टम होती हैं, वो सारी सुविधाएँ इस टर्मिनल भवन में भी वो सारी सुविधाएँ यहाँ पे लगाई गई हैं। तो कहा जा रहा है कि इस टर्मिनल भवन के उद्घाटन के बाद से जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स और जो वहाँ सुविधाएँ होती हैं, वो सुविधाएँ अब यहाँ भी उपलब्ध होने लगेंगी। कुल 20 चेक इन काउंटर्स यहाँ पे होंगे ताकि लोगों को एक साथ अलग-अलग काउंटर्स पे वो जाएँगे, चेक इन काउंटर्स पे होंगे, भीड़ यहाँ पे ज़्यादा नहीं होंगी। लोगों की सुविधाओं को, यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए कुल 20 चेक इन काउंटर्स बनाए गए हैं। और ऐसा कहा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों और कुल डोमेस्टिक पैसेंजर्स के साथ ये 1200 यात्रियों को एक दिन में संभालने की इसकी कैपेसिटी होगी। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये आज का दिन त्रिपुरा के लिए, त्रिपुरा के लोगों के लिए, देश के लोगों के लिए, अंतर्राष्ट्रीय लोगों के लिए, पर्यटकों के लिए कि जब वो त्रिपुरा आएँगे तो उन्हें अगरतला एयरपोर्ट पर एक अत्याधुनिक सुख सुविधाओं से लैस एक भवन, जो टर्मिनल भवन है, वो उसका दीदार कर पाएँगे, उन सुविधाओं का वो लाभ उठा पाएँगे, जिसका कि अब से कुछ ही लम्हों के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्घाटन करने वाले हैं। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से वहाँ की जो बाँस से बने जो उत्पाद हैं, इस बात पे प्रधानमंत्री का लगातार फोकस रहता है कि जो लोकल प्रोडक्ट्स हैं उनका अधिक से अधिक इस्तेमाल किया जाए। और आपने देखा इन तस्वीरों में कि बाँस से जो बने उत्पाद हैं उनको वहाँ पे लगाया गया है सजावट के तौर पर। बहुत ही उम्दा, बहुत ही बेहतरीन ये उत्पाद। और आप देखेंगे अब से कुछ ही लम्हों के बाद उन तस्वीरों में कि ये जो भवन है उनमें जो स्थानीय वास्तुकला है, जो आर्किटेक्चर है, इस बात को आप बहुत ही गंभीरता से और ध्यान से सुनिए कि ये जो पूरा टर्मिनल भवन है इसको बनाने में यहाँ की जो लोकल आर्ट्स हैं, जो लोकल वास्तुकला है, उसका इस्तेमाल किया गया है, ताकि जब लोग यहाँ पे आएँ, जब जो पैसेंजर्स आएँ, जो टूरिस्ट यहाँ पे आएँ, उनको त्रिपुरा की जो स्थानीय कला है उससे वो रूबरू हो सकें, उसको वो जान सकें, उसको वो समझ सकें। आपको हम बताएँगे कि किस तरह से यहाँ पे उन्नाकोटी पहाड़ियों की जो पत्थर हैं, उन पत्थरों से बनी जो मूर्तियाँ हैं वो यहाँ पे लगाई गई हैं। अब से कुछ ही लम्हों के बाद हम आपको वो तस्वीरें दिखाएँगे। फिलहाल प्रधानमंत्री इस पूरे टर्मिनल भवन का जायजा लेने के लिए कार्ट में बैठ बैठ चुके हैं और धीरे-धीरे हौले-हौले प्रधानमंत्री की का ये कार्ट आगे बढ़ता हुआ और प्रधानमंत्री इस पूरे टर्मिनल भवन का जायजा लेंगे कि किस तरह से अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस टर्मिनल भवन का निर्माण किया गया है। हमने जैसा आपको बताया कि 450 करोड़ रुपए की भी लागत से अधिक की लागत से इस पूरे भवन का निर्माण किया गया है। तीस हजार वर्ग मीटर में ये जो टर्मिनल है वो फैला हुआ है। IT enabled सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। IT network से एकीकृत ये टर्मिनल भवन है।
और इसकी गिनती यहाँ पे इस तरह से इन चीज़ों का निर्माण किया गया है कि इंटरनेशनल स्तर स्तर के जो एयरपोर्ट्स होते हैं, वहाँ जो सुविधाएँ होती हैं, उन सुविधाओं को यहाँ भी प्रस्तुत किया गया है ताकि यहाँ पे जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे के जो यात्री हैं वो जब पहुँचें तो उन्हें किसी भी तरह की कोई दिक्कतों का सामना न करना पड़े। जैसा कि हमने आपको ये भी बताया कि इस टर्मिनल के अलग-अलग जगहों पर आप जब जाएंगे यहाँ तो स्थानीय जो कला है उसको भी वहाँ उकेरा गया है। स्थानीय जो उत्पाद हैं, खासकर बांस और बेंत से बनी जो चीज़ें हैं, उससे बने उत्पादों को इस पूरे टर्मिनल भवन में लगाया गया है। हम आपको दिखाएंगे वो सारी चीज़ें। और ये भी कहा जा रहा है, और जैसा कि जैसा कि हमने कई बार कहा है कि प्रधानमंत्री का एक विज़न है कि जो नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, हम उन स्रोतों के ज़रिए हम अपनी इकोनॉमी को आगे बढ़ाएं। केरल, आप जानते हैं कि कोच्चि का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो अपनी एनर्जी कैपेसिटी को ज़्यादा से ज़्यादा सोलर एनर्जी से उसका वो यूज़ करता है वो एयरपोर्ट, और वहाँ पे उस सोलर एनर्जी के ज़रिए बहुत सारे कामकाज होते हैं। उसको ध्यान में रखते हुए और भी बहुत सारे एयरपोर्ट्स पे जो सोलर पैनल्स हैं वो वहाँ लगाए गए हैं। ठीक उसी तरह से इस एयरपोर्ट पर भी इस तरह से बनाए गए हैं कि सौर पैनल्स यहाँ पे लगाए गए हैं ताकि सोलर एनर्जी का भी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जा सके और जो फॉसिल फ्यूल्स हैं या फिर जो बिजली है उसका कम से कम यहाँ पे उपयोग हो सके। वास्तुकला कला पे अगर हम आए तो हवाई अड्डे का जो टर्मिनल भवन है जिसका कि जायजा इस वक्त प्रधानमंत्री ले रहे हैं, उसमें वास्तुकला के हिसाब से राज्य का जो इतिहास रहा है उसको यहाँ पे स्थान दिया गया है। जो सांस्कृतिक परिदृश्य है त्रिपुरा के, उसको भी ध्यान में रखते हुए इस पूरे टर्मिनल भवन को डिजाइन किया गया है। और जैसा कि हम आपको अभी दिखाएंगे कि यहाँ पे एक विशेष पत्थर लाए गए हैं। उन्नाकोटी एक जगह है, वहाँ से उन्नाकोटी पहाड़ियों की पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। जैसा कि हम बता रहे हैं कि लोकली जो चीज़ें हैं उसको वहाँ पे लाकर और यहाँ पे प्रदर्शित किया गया, चाहे वो बांस और बेंत से बने उत्पाद हो या फिर जो वहाँ के जो पत्थर हैं, उन्नाकोटी पत्थर, पहाड़ियों के पत्थर जो हैं उनसे बनी मूर्तियाँ हों, या फिर चबीमुरा प्रतिकृति का भी आप अगर यहाँ जाएंगे तो उसका आपको अनुभव होगा, आप उसके दीदार कर पाएंगे।
और ये जो मूर्तियाँ हैं, अब आप देख पाएँगे कुछ देर के बाद, वो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से तकरीबन 145 किलोमीटर की दूरी पर है और वो ऐसा कहा जाता है कि पूर्वोत्तर भारत के सबसे बड़े रहस्यों में वो पहाड़ और वहाँ के जो पत्थर वहाँ से लाए जाते हैं, उन पहाड़ों में वो शामिल किया जाता है। ये आप देख सकते हैं वो टर्मिनल भवन। प्रधानमंत्री इन तमाम चीज़ों का जायज़ा लेते हुए पूर्वोत्तर में कनेक्टिविटी के लिहाज से, और जैसा कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री का ये कोशिश है कि पूर्वोत्तर को पूरे भारत का और ईस्ट एशिया का एक प्रवेश द्वार के तौर पर बनाया जाए, उस दिशा में ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम आज का ये दिन। जैसा कि हम आपको कहते हैं कि लुक ईस्ट पॉलिसी के तौर पर एक बार हम उन नीतियों पे आएँ जिन नीतियों के ज़रिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं केंद्र सरकार की तरफ से, प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, कि क्यों मणिपुर को, त्रिपुरा को और बाकी जो तमाम जो स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के, उस पर इतना फोकस दिया जा रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री ये कोशिश है कि लुक ईस्ट के बाद एक्ट ईस्ट पॉलिसी में हम उसके साथ एंगेज हों। आप जानते हैं कि हर महीने केंद्र सरकार के जो मंत्री हैं वो जाते रहते हैं, वहाँ की यात्राओं पे रहते हैं, और ताकि एक ये जो पहले की कहावत थी कि नॉर्थ ईस्ट के लिए दिल्ली दूर है, वो, वो जो फीलिंग है उस फीलिंग को, उस एहसास को ख़त्म कर दिया जाए। ऐसा न हो कि उनके वहाँ के लोगों को लगे कि दिल्ली बहुत दूर है, ऐसा लगे कि दिल्ली उनके बहुत ही पास है। प्रधानमंत्री ने मणिपुर में जब वो एक रैली को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने इस बात का जिक्र भी किया था। और एक्ट ईस्ट पॉलिसी का मकसद, चूँकि आज का दिन इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए बहुत ही समीचीन है, क्योंकि जिस तरह से प्रधानमंत्री का एक विज़न रहा है कि हम नॉर्थ ईस्ट के जो सेवन सिस्टर्स हैं, जो तमाम राज्य हैं, उन तक विकास की गंगा को और भी कैसे पहुंचाएँ, उसको और भी कैसे मजबूती प्रदान की जाए, कनेक्टिविटी के लिहाज से, संस्कृति के लिहाज से, हेल्थ के लिहाज से, IT के लिहाज से, इन तमाम क्षेत्रों में पूर्वोत्तर के राज्य भी आगे बढ़ सकें। प्रधानमंत्री का ये विजन रहा है, पहले लुक ईस्ट और उसके बाद अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी। और इसी पॉलिसी का मकसद आप देखिए इन तस्वीरों में जिस बात का जिक्र हम कर रहे थे कि वहाँ पे बाँस और बेंत से जो बने उत्पाद हैं, उन उत्पादों को वहाँ पे बहुत ही प्रमुखता से लगाया गया है, ताकि उन कारीगरों को भी रोजगार का मौका मिल सके और जो त्रिपुरा की जो एक पहचान है, ये जो धरोहर हैं, उनको भी वहाँ पे प्रदर्शित किया जा सके, ताकि जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो लोग हैं वो जब यहाँ पे आएँगे तो उनके, उनको यहाँ के लोकल प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी मिल पाएगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री ने ये आह्वान भी किया है कि आप जो लोकल प्रोडक्ट्स हैं उसके लिए वोकल बनिए, वोकल फॉर लोकल। तो इसी सोच को प्रदर्शित करते हुए यहाँ पे आप इन प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं जो यहाँ पे आप तस्वीरों में देख रहे हैं। मैं एक बार फिर से रुख करना चाहूँगा एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी जानकारी के लिए DD News के जरिए आप इन तस्वीरों को देख पा रहे हैं। जानकारी हम आपको बता दें कि इन एक्ट ईस्ट पॉलिसी के जरिए प्रधानमंत्री और केंद्र की मोदी सरकार की ये कोशिश है कि किस तरह से जो एक्ट ईस्ट के जो तमाम राज्य हैं उन तक अपनी पहुंच को बढ़ाया जा सके, पहुंच को बढ़ाई जा सके और न सिर्फ संस्कृति के तौर पे बल्कि कनेक्टिविटी के तौर पे, स्वास्थ्य के तौर पे, इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पे, इन तमाम क्षेत्रों में नॉर्थ ईस्ट के जो तमाम राज्य हैं वो आगे बढ़ सकें, उनको ये ऐसा न लगे कि दिल्ली बहुत दूर है, इसलिए प्रधानमंत्री लगातार यहाँ पे दौरों पे रहते हैं। अब से कुछ देर पहले वो मणिपुर में थे। मणिपुर में भी आपने देखा किस तरह से वो बहुत सारी परियोजनाओं का उन्होंने उद्घाटन किया, साथ ही साथ कई करोड़ों रुपए की योजनाओं का उन्होंने शिलान्यास भी किया। अब वो त्रिपुरा में हैं और त्रिपुरा में वो वीर विक्रम जो हवाई अड्डा है उसके नए एकीकृत टर्मिनल भवन का इस वक्त वो जायजा ले रहे हैं। और इस भवन की बहुत ही खासियत है क्योंकि इसके जो बनाने वाले लोग हैं उनका, उनकी ये कोशिश है और सरकार की भी ये कोशिश है कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो एयरपोर्ट्स हैं वो तमाम सुविधाएं यहाँ पर भी हो, इसलिए यहाँ पे बहुत ही उन्नत किस्म के जो टेक्नोलॉजी है उसको यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है और तमाम चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे लगाई गई हैं। हम आगे भी आपको वो तस्वीरें दिखाएंगे चूँकि प्रधानमंत्री वहाँ पे पहुँचे हुए हैं, आगे क्या कुछ उनका होता है कार्यक्रम, हम आपको वो लगातार लाइव तस्वीरें दिखाएंगे। फिलहाल हम बढ़ेंगे अपनी दूसरी अहम खबर की तरफ। वो खबर है नोएडा से है। आयकर विभाग आज नोएडा के एक बिल्डर के ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। एस रियल एस्टेट ग्रुप के मालिक अजय चौधरी के ठिकानों पर बड़े पैमाने पर छापेमारी की जा रही है। एस ग्रुप के नोएडा, दिल्ली और आगरा सहित कई शहरों में ठिकानों पर छापेमारी जारी है। अजय चौधरी के दिल्ली आवास, नोएडा सेक्टर 26 में बने कार्यालय, आगरा और मुंबई समेत 40 से अधिक ठिकानों में ये कार्रवाई चल रही है। बिल्डर अजय चौधरी के यहां कार्रवाई से पहले कन्नौज में सपा एमएलसी पुष्पराज जैन और पंपी और कानपुर के इत्र कारोबारी पीयूष जैन के कई ठिकानों पर भी छापेमारी की कार्रवाई हुई थी। इसके अलावा IT ने, आयकर विभाग ने आगरा में तीन जूता कारोबारियों के ठिकानों पर भी छापेमारी की है। आयकर विभाग नोवा शूज के मालिक हरिसिमरन सिंह उर्फ मन्नू के ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। इसके अलावा दो अन्य जूता कारोबारियों विजय आहूजा और मानसी चंद्रा के परिसरों पर भी छापेमारी कर रही है। इन कंपनी के निदेशकों सहित अन्य कई अधिकारियों पर वित्तीय लेन देन में फर्जीवाड़ा करने और टैक्स चोरी का आरोप है।
Supreme court NEET post graduation में आर्थिक रूप से अक्षम लोगों के आरक्षण कोटा से जुड़ी एक याचिका पर कल सुनवाई करेगा। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने आज मुख्य न्यायाधीश के सामने इस बात बाबत याचिका पेश की थी। कोर्ट ने कहा कि ये तीन सदस्यीय बेंच का मामला है। बेंच के जजों की उपलब्धता सुनिश्चित होने पर ही कल सुनवाई की कोशिश की जाएगी। इससे पहले केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से नीट पोस्ट ग्रेजुएशन आरक्षण मामले पर 6 जनवरी के लिए तय की गई सुनवाई से पहले मामले में सुनवाई करने का अनुरोध किया था। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के निर्धारण के लिए आयु सीमा, आय सीमा 8 लाख रुपए वार्षिक की मौजूदा क्राइटेरिया इस वर्ष भी लागू रहेगी। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे में कहा है कि क्राइटेरिया में बदलाव अगले सत्र में होगा। पंजाब में नशा तस्करी पर बड़ी कार्रवाई करते हुए लुधियाना एसटीएफ ने तीन अलग अलग मामलों में भारी मात्रा में हेरोइन और अन्य सामान बरामद किया है। लुधियाना एसटीएफ के मुताबिक एक आरोपी को डेढ़ किलो हेरोइन और एक टाटा सफारी गाड़ी को बरामद किया गया है। इस दौरान एक व्यक्ति को 660 ग्राम हेरोइन सहित काबू का, का किया गया, जो उसे जेल में बैठे कुछ लोग सप्लाई करते थे। एक अन्य आरोपी को एक किलो 20 ग्राम हेरोइन सहित काबू किया गया। आरोपियों को पुलिस द्वारा अदालत में पेश कर रिमांड पर लिया गया है। एसटीएफ के मुताबिक पकड़ी गई ड्रग्स की खेप करोड़ों रुपए की है। वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि पिछले वर्ष दिसंबर माह में भारत के निर्यात में वार्षिक आधार पर सैंतीस फीसद की बढ़ोतरी हुई और ये सैंतीस अरब उनतीस करोड़ डॉलर हो गया। ये एक महीने में अब तक की सबसे अधिक बढ़ोतरी है। उन्होंने कहा कि भारत से वस्तुओं का निर्यात इस वित्तीय वर्ष में 400 अरब डॉलर का आंकड़ा पार कर जाएगा। दिसंबर महीने में आयात में भी अड़तीस फीसद की वृद्धि हुई और ये बढ़कर उनसठ अरब सत्ताईस करोड़ हो गया। वित्तीय वर्ष 2021-22 में अप्रैल से दिसंबर महीने के दौरान निर्यात में अड़तालीस दशमलव आठ पाँच फीसद की वृद्धि हुई और ये दो सौ निन्यानवे अरब चौहत्तर करोड़ डॉलर हो गया। इस अवधि में आयात उनहत्तर दशमलव दो सात फीसद बढ़ा और ये चार सौ तैंतालीस अरब इकहत्तर करोड़ डॉलर का हो गया। इस तरह व्यापार घाटा एक सौ तैंतालीस अरब संतानवे करोड़ रुपए का रहा। भारतीय निर्यात संगठनों के परिसंघ के अध्यक्ष ए शक्तिवेल ने कहा है कि मौजूदा रुख को देखते हुए भारत वर्तमान वित्तीय वर्ष में 400 अरब डॉलर निर्यात का लक्ष्य हासिल कर लेगा।
जो संकल्प इस वर्ष की शुरुआत में माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रेरणा से निर्यातकों ने लिया था, उस संकल्प को एक प्रकार से बहुत विपरीत परिस्थितियों के बावजूद पहले नौ महीने में अचीव किया है। 2016 से डेटा आज तक का 2021 के दिसंबर तक का देखते हैं तो अप्रैल टू दिसंबर 2021 हर महीने का जो एक्सपोर्ट है ये हिस्टोरिक हाई है। UP has been one of the best performing states in terms of one district one product and from a level of about one lakh twenty three thousand crore export last year, it is expected that Uttar Pradesh exports will rise to about 2 lakh crores.
और यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए आप देखते रहिए DD News.
नई रिलीज फिल्मों से क्लासिक फिल्मों की कहानियों तक।